हेलो दोस्तों, हम पढ़ रहे हैं B.Ed first semester की फर्स्ट बुक शिक्षा का समाजशास्त्रीय एवं दार्शनिक आधारगत परिप्रेक्ष्य। उससे पहले हम लोगों ने इसके near about five parts complete कर लिए हैं और <coughs> फिफ्थ वाले वीडियो में हम लोगों ने ज्ञान मीमांसा और तत्व मीमांसा के बारे में पढ़ा था। अब हमारा पार्ट सिक्स है मूल्य मीमांसा, और इसको फिनिश करने के बाद हमारा ये लेसन वन जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। ओके, लेट स्टार्ट करते हैं। आपको पता ही हमारा जो सिलेबस है ये काशी, महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ से रिलेटेड है, तो जिसने भी फॉर्म भरा है अपना तो उसको रीड कर सकते हैं, सुन सकते हैं और एक्सप्लेन I will do. दर्शन शास्त्र की तीसरी शाखा मूल्य मीमांसा है। ये मूल्यों के प्रकारों, मापदंडों एवं उनके स्रोतों तथा प्रभाव नैतिक शिक्षा या मूल्य शिक्षा पर बल देती है। मूल्य शिक्षा मीन्स कि जैसे कि हम लोग बच्चों को बोलते हैं कि ये सही है, ये गलत है, आ, कोई चीज़ है उसको नहीं करना, और समाज में जो रीति रिवाज चले आ रहे हैं उनको फॉलो करते रहना वो सही है। लेकिन कभी-कभी उन पे क्वेश्चंस भी खड़ा हो जाता है। तो आ, देखते हैं आगे। मूल्य मीमांसा से ही नीति शास्त्र एवं आचार शास्त्र का विकास हुआ है। इसमें बताया जाता है कि क्या उचित है तथा क्या अनुचित है, क्या सुंदर है, क्या असुंदर है, क्या उपयोगी है तथा क्या अनुपयोगी है, क्या अनुकरणीय है तथा क्या त्यागने योग्य है। समाज में आदर्श जीवन चलाने के लिए व्यक्ति को आदर्श होना चाहिए, उसमें आदर्श मानवीय एवं सामाजिक मूल्य होना चाहिए, उत्तम चरित्र होना चाहिए, सदाचार होना चाहिए। मूल्य मीमांसा का अर्थ <clears throat> मूल्यों का निर्धारण करने वाली धर्म एवं संस्कृति होती है। मूल्य का निर्धारण कौन करता है? धर्म और संस्कृति। हमारा धर्म ही है जो हमको बताता है सही क्या है और गलत क्या है, तथा अर्थापन दर्शन करता है। इस प्रकार मूल्यों की पृष्ठभूमि दर्शन, धर्म एवं संस्कृति है। अतः मूल्यों की सार्वभौमिक परिभाषा देना एवं उनका अर्थापन करना कठिन है। प्रत्येक दर्शन मूल्यों का अर्थापन अपने तरीके से करता है। इस प्रकार प्रत्येक समाज के अपने मूल्य होते हैं। मूल्य मीमांसा को अंग्रेजी में एक्सियोलॉजी कहा जाता है, जो दो शब्दों से मिलकर बना है, एक्सियोस प्लस लॉजी। एक्सियोस का मीन्स है अर्थ मूल्य।
या वैल्यू, और लॉजी का अर्थ है विज्ञान। इस प्रकार मूल्य मीमांसा के अंतर्गत जीवन के बौद्धिक, सौंदर्यपरक, नैतिक, आध्यात्मिक मूल्यों का विवेचन किया जाता है। मूल्य मीमांसा की विशेषताएँ। मूल्य मीमांसा की कुछ विशेषताएँ हैं। मूल्य जीवन के मानक रूपी मानदंड है। समाज द्वारा मूल्यों को स्वीकृति दी जाती है। मूल्यों को आकांक्षाओं के रूप में धारण करते हैं। मूल्यों की प्रकृति व्यवहारिक होती है। मूल्यों का संबंध धर्म एवं संस्कृति से होता है। मूल्यों का विकास अनुकरण से होता है। जीवन के प्रति दृष्टिकोण को मूल्य बनाते हैं और मूल्यों का संबंध भावनाओं और संवेदनाओं से होता है। मूल्यों का संदर्भ बिंदु समाज होता है। इनका संबंध भावनात्मक पक्ष से अधिक होता है। मूल्य व्यक्ति की इच्छाओं और अभिवृत्तियों पर निर्भर होते हैं। अभिवृत्तियों की गहनता ही मूल्य का रूप लेती है। मूल्यों से धर्म, समाज, संस्कृति एवं राष्ट्र की पहचान होती है। राष्ट्र एवं समाज मूल्यों पर बल देते हैं और उनकी रक्षा भी करते हैं। इस प्रकार स्पष्ट होता है कि बिना मूल्यों के कोई अस्तित्व नहीं होता और बिना अस्तित्व के कोई मूल्य नहीं होता। जीवन में सत्य किसी को भी माने उसके चिंतन के तथ्यों में मूल्य निहित होते हैं। सत्यम, शिवम और सुंदरम के अतिरिक्त किसी का भी अस्तित्व नहीं है। व्यक्तित्व का अस्तित्व मूल्यों से ही होता है, यही वास्तविक सत्य है। मूल्य मीमांसा के प्रकार। शैक्षिक सॉरी नैतिक मूल्य एवं आचार संहिता मूल्य। नैतिक मूल्यों को जीवन की आचार संहिता भी मानते हैं। जिन नैतिक विचारों को व्यक्ति अपने तत्कालिक अनुभवों में ढूंढता है, घटनाओं के परिणाम स्वरूप उनका निश्चय परम शुभ संकेत द्वारा होता है। अंततः ऐसा कोई निरपेक्ष आधार नहीं है जिस पर नैतिक मूल्यों का निर्धारण किया जा सके। इस संदर्भ में यही विचार किया जा सकता है कि व्यक्ति जिस सामाजिक समूह में रहता है, उसकी स्वीकृति मूल्य का आधार है। यदि व्यक्ति का आचरण समाज को स्वीकार है तो उसी में नैतिक मूल्य निहित है तथा वह उस आचरण से संतुष्ट रहता है। सौंदर्य अनुभूति मूल्य। सौंदर्य अनुभूति मूल्यों का अध्ययन सौंदर्य शास्त्र के अंतर्गत किया जाता है। इसे सौंदर्य का विज्ञान भी कहते हैं। इसका संबंध शिक्षा के अंतिम लक्ष्य से है। शिक्षा के तीन अंतिम लक्ष्य है सत्यम, शिवम, सुंदरम। यह व्यक्ति का कलात्मक पक्ष है। छात्रों का सर्वांगीण विकास करना ही शिक्षा का लक्ष्य है। सौंदर्य शास्त्र की समस्त साहित्यिक तथा कलात्मक समालोचना का आधार है।
यह मूल्य साहित्य और कला का, कला को दार्शनिक आधार प्रदान करता है। व्यक्ति के मूल्य में साहित्य और कला का महत्वपूर्ण योगदान है। इस विवेचन से सौंदर्य अनुभूति, मूल्य का महत्व एवं उपयोग स्पष्ट प्रतीत होता है। थर्ड पॉइंट है हमारा सामाजिक मूल्य। सामाजिक मूल्य के किसी विशिष्ट सिद्धांत को न मानते हुए भी ये कहा जा सकता है कि समाज से भली भांति संबंध रहने में व्यक्ति मानव जीवन के सामान्य संदर्भ के अंतर्गत ही है। यदि मनुष्य की समाज से छुटकारा पाने की सामान्य इच्छा है तो भी वह समाज से अलग हो सकता है। यदि व्यक्ति को सर्वोत्तम कार्य करना है तो वह दूसरे व्यक्तियों के मित्र एवं पड़ोसी होने के कारण सभी अवसरों एवं दायित्वों का निर्वाह करना है। व्यक्ति को उन कर्तव्यों को भी स्वीकार करना पड़ता है जो उसे सामान्य सामुदायिक जीवन के उत्तरदायित्व प्रतिभागी के रूप में निभाना पड़ता है। सही मायनों में इसे ही सामाजिक मूल्य कहा जाता है। ठीक है, जैसे मान लेते हैं <coughs> एक फैमिली को ही मान लेते हैं, उसमें क्या है, एक पिता की भूमिका क्या होती है, हम्म, अपनी फैमिली को देखना, तो वो उससे भाग नहीं सकता है। ठीक है, तो ये क्या है, उसका सामाजिक मूल्य कहा जाएगा। ठीक है, वो उसको पता है कि उसको एनी how उसको अपनी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी उसको फुलफिल करनी है, और जो ऐसा नहीं करता तो समाज उसको यही कहता है कि देखिए इसने ऐसा नहीं किया, ऐसा नहीं किया, तो ये सामाजिक मूल्य पर डिपेंड करता है। अब है धार्मिक मूल्य। मानव जीवन कलात्मक की अपेक्षा धार्मिक है। धार्मिक मूल्य अधिकांश तत्व मीमांसा पर आधारित है। इनका उल्लेखनीय अपवाद यह है कि धार्मिक अपवाद भ्रांति के माध्यम भी हो सकता है। ईश्वर में विश्वास न करने की स्थिति में धार्मिक अनुभव में उस प्रकार का मूल्य नहीं देख सकते जिस प्रकार का मूल्य व्यक्ति ईश्वर में विश्वास करके देख सकता है। अतः दर्शनों के विश्लेषण में उन धार्मिक मूल्यों का विश्लेषण किया जा सकता है जिनका तत्व मीमांसात्मक मूल दर्शनों में है। मूल्य मीमांसा के प्रकारों की विवेचना से स्पष्ट होता है कि मूल्यों पर व्यक्ति जीवन आधारित है। मूल्यों के ज्ञान से मात्र मीमांसा होती है। व्यक्ति के संस्कारों तथा आचरणों मूल्यों की यथार्थता निहित होती है। इनसे हमें संतोष प्राप्त होता है। वास्तव में मूल्य दर्शनों की महत्वपूर्ण समस्या है जिनका सीधा संबंध दर्शन के तत्वमीमांसा से होता है। तत्वमीमांसा दर्शन की सैद्धांतिक समस्या है, जबकि मूल्य मीमांसा उसकी व्यवहारिक समस्या है। भारतीय दर्शनों ने मूल्य मीमांसा का विशद विवेचन किया है। योग दर्शन, व्यवहारिक दर्शन। मूल्य मीमांसा पर आधारित शिक्षा। मूल्य मीमांसा ज्ञान एवं सत्य के चयन के लिए आधार प्रदान करती है। मूल्य मीमांसा को मूल्य सिद्धांत भी कहते हैं। मूल्यों का महत्व तभी होता है जब व्यक्ति मूल्यों की अनुभूति करता है तथा भावात्मक दृष्टि से जुड़कर उसका आनंद लेता है। दार्शनिकों का मानना है कि ईश्वर का अस्तित्व है तथा वही शाश्वत है, उसके अंदर ही सभी मूल्य समाहित हैं। मूल्य तभी सत्य होते हैं जब व्यक्ति उसके बारे में अनुभूति करता है। आदर्शवाद के अनुसार जीवन के अंतिम मूल्य सत्यम शिवम सुंदरम तीन माने गए हैं और मानव जीवन के लक्ष्यों का आंकलन मूल्यों से ही किया जाता है। दर्शन का आंकलन मूल्यों से ही किया जाता है। दर्शन के अनुसार प्रमुख चार मूल्य नैतिक, सौंदर्य अनुभूति, सामाजिक तथा धार्मिक का विवेचन किया जाता है। मूल्यों का आधार भी दर्शन सत्य होता है। मूल्य एवं सत्य को अलग करना कठिन है। शिक्षा के उद्देश्य। शिक्षा विकास की एक सौ उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया है, जिसका सैद्धांतिक पक्ष दर्शन माना गया है। शिक्षा प्रक्रिया में नियोजन एवं व्यवस्था की आवश्यकता होती है। नियोजन के अंतर्गत उद्देश्यों का प्रतिपादन किया जाता है तथा उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु व्यवस्था की जाती है। दार्शनिकों का विचार है कि शिक्षा उद्देश्य केंद्रित होती है, मूल्य केंद्रित नहीं, लेकिन उद्देश्यों की प्राप्ति के साथ साथ मूल्यों का भी विकास होता है। यह सत्य है कि उद्देश्यों की प्राप्ति की प्रक्रिया में मूल्यों का भी विकास होता है, क्योंकि उद्देश्यों का निर्धारण मूल्यों की दृष्टि से किया जाता है। मूल्यों को प्रधानता देने वाली शिक्षा के कुछ उद्देश्य निम्नलिखित हैं। सांस्कृतिक तथा आध्यात्मिक विकास करना, आत्मानुभूति का विकास करना, नैतिक तथा चारित्रिक विकास करना, जीवन की वास्तविकताओं को स्वीकार करना तथा उनके साथ समायोजन तथा समन्वय स्थापित करना, अच्छे गुणों का ज्ञान देना, चारित्रिक विकास करना, मनुष्य को सभ्य मनुष्य बनाना, समाज की बुराइयों को दूर कर वास्तविकता को खोजना। इन उपयुक्त उद्देश्यों का जीवन के मूल्यों से सीधा संबंध है। इन उद्देश्यों की प्राप्ति से जीवन के उच्च मूल्यों के प्रति आकांक्षा का विकास होता है और मानवतावादी गुणों का विकास भी होता है। शिक्षा की प्रक्रिया। विद्यालयों में विभिन्न प्रकार के पाठ्यचर्य तथा पाठन सहगामी क्रियाओं का आयोजन करके शिक्षण प्रक्रिया का संचालन किया जाता है। विद्यालयों में शिक्षकों का प्रयास होता है कि पाठ्यचर्या की पूर्ति के साथ साथ बच्चों में सामाजिक मूल्यों का भी विकास किया जाए। मूल्यों की शिक्षण प्रक्रिया ज्ञान से आरंभ होती है तथा पुनः उस ज्ञान से संबंधित भावना एवं संवेदनाओं को विकसित करती है। इसके उपरांत प्रयास किया जाता है कि उसको आचरण में भी विकसित किया जाए, तभी मूल्यों की शिक्षा प्रक्रिया पूर्ण होगी। इस प्रकार मूल्यों को सीखने एवं सिखाने के एक अपना क्रम होता है। कैसे? ज्ञानात्मक पक्ष, भावात्मक पक्ष और आचरण पक्ष। इस क्रम के अनुसरण करने से मूल्य <clears throat> मूल्यों की शिक्षण प्रक्रिया पूर्ण होती है। किसी मूल्यों का ज्ञानात्मक पक्ष सीमित नहीं रखा जा सकता, बल्कि उसमें भाव पक्ष के साथ आचरण पक्ष भी होना सम्मिलित है। शिक्षा की पाठ्यचर्या। शिक्षा की प्रक्रिया का आधार पाठ्यचर्या होती है। विद्यालयों में मूल्यों की शिक्षा का कम महत्व दिए जाने के कारण यह आवश्यक है कि पाठ्यचर्या के स्वरूप इस प्रकार निर्मित किए जाएँ कि उसमें नैतिक सौंदर्यानुभूति, सामाजिक तथा धार्मिक मूल्यों का विकास हो। इसलिए देखिए, नैतिक शिक्षा की किताब भी चलाई जाती है इस विद्यालयों में, ठीक है, जिसको मॉरल एजुकेशन भी कहते हैं। इस दृष्टि से भाषाओं महापुरुषों की जीवनियाँ, कला विषय तथा सामाजिक विषय को सम्मिलित किया जाए। शिक्षा की पाठ्यचर्या मूल्यपरक होने से मनुष्य को संसार का वास्तविक ज्ञान होता है तथा उसे अपने जीवन के अंतिम लक्ष्यों का भी बोध होता है। उसमें समानु उस, उसमें समुचित आदतों का विकास भी होता है। समाज में सुख और शांति के वातावरण के साथ मानवता की भावना का विकास भी होता है। मूल्यपरक शिक्षा के संबंध में दार्शनिकों ने सुझाव दिया है कि पहला पाठ्य पहला पाठ्यचर्या में मूल्यों को अध्ययन का विषय के रूप में सम्मिलित किया जाए और दूसरा <coughs> अन्य विषयों की पाठ्यचर्या में मूल्यपरक बनाया जाए। विषयों के विषयों के शिक्षण में मूल्यों का विकास। वर्तमान समय में मानव मूल्यों में विघटन एवं उससे संबंधित अराजकता एवं विश्वव्यापी समस्या है। इसलिए साहित्यकारों, भूगोल वेत्ताओं और तत्ववेत्ताओं का यह परम दायित्व है कि ऐसे व्यापक आधार वाले सांस्कृतिक जीवन मूल्यों का सृजन किया जाए, जिससे वैज्ञानिक उपलब्धियों का मानव कल्याण में उपयोग किया जा सके। साथ ही साथ वैज्ञानिक उपलब्धियों बालकों में संकीर्ण मानसिकता के स्थान पर सर्वजन हिताय, सर्वजन सुखाय की मानसिकता का आविर्भाव, यानी कि अपना ही सुख मत देखो, अपना ही मत देखो, सबके लिए सोचो। ठीक है, आजकल <coughs> क्या सिखाया जाता है <coughs> बच्चों को कि अपना देखो। पाठ्य सहगामी क्रियाएँ। मूल्यों की शिक्षा के लिए आवश्यक है कि विद्यालयों में पाठ्य सहगामी क्रियाओं का आयोजन किया जाए, जिससे शिक्षा संबंधी कार्यक्रम मूल्यपरक हो। पाठ्य सहगामी क्रियाओं के प्रमुख कार्यक्रम खेलकूद, संगीत, नाटक, चित्रकारी, scouting, girls guiding, red cross, NCC, NSS, विभिन्न विषय संबंधी क्लबों का आयोजन, राष्ट्रीय पर्वों का आयोजन आदि सम्मिलित है। इनके आयोजन में मूल्यों के विकास को विशेष महत्व दिया जाता है। शिक्षण विधियाँ एवं प्रविधियाँ। वास्तविक रूप से मूल्यों का विकास बालक में घर परिवार में अपने बड़ों के व्यवहारों के अनुकरण से तो अधिक होता है, क्योंकि वे उनके लिए आदर्श होते हैं। धार्मिक संस्थाओं के कार्यक्रम द्वारा भी मूल्यों का विकास किया जाता है। वस्तुतः शिक्षण विधियाँ पाठ्य वस्तु केंद्रित होती हैं, इसलिए महाविद्यालयों में मूल्यों के विकास के लिए पाठ्यचर्या निर्माण किया जाता है। इसमें निम्नलिखित विधियों का प्रयोग किया जाता है: अनुकरण विधि, नाटकीय विधि, कहानी, शैक्षिक यात्राएँ, भूमिका निर्वाह विधि और केंद्रीय क्रिया केंद्रित प्रशिक्षण विधि।
अनुकरण विधि। इस विधि में शिक्षक की भूमिका एक आदर्श के रूप में होनी चाहिए, जिससे छात्र का उनका अनुकरण करे तो उनमें भी मूल्यों का विकास हो। ठीक है? क्या होना चाहिए? शिक्षक की भूमिका एक आदर्श रूप में जो टीचर है उसको एक <coughs> आइडियल होना चाहिए, क्योंकि बच्चे क्या करते हैं, टीचर को फॉलो करते हैं। नाटकीय विधि, विद्यालय में सत्र के बीच बीच में आदर्श नाटकों का आयोजन कराया जाना चाहिए, जिससे छात्रों में नैतिक एवं सामाजिक मूल्यों का विकास हो। कहानी, बच्चों की कहानियों में अधिक रुचि होती है, इसलिए कहानियों के माध्यम से ही छात्रों में आदर्श मूल्यों को विकसित किया जाए। कोई भी एक ऐसा प्ले कर दे जैसे कि महाराणा प्रताप का हो गया, शिवाजी के हो गए तो और उनका एक प्ले करवा दे तो <coughs> बच्चे शैक्षिक यात्राएँ इस तरह के कार्यक्रम छात्रों में वास्तविक ज्ञान प्राप्त होता है, जिससे उनके मूल्यों में वास्तविक ज्ञान संबंधी वृद्धि होती है। शैक्षिक यात्राएँ, जैसे कहीं टूरिस्ट प्लेस करवा दिया, कोई मॉन्यूमेंट मॉन्यूमेंट दिखाने ले गए, जैसे लाइक समझ ले ताजमहल हो गया और लाल किला हो गया, और भी जो चीज़ें हैं जो <coughs> हमारे इतिहास से जुड़ी हुई हैं तो उससे क्या हुआ, देखने से बच्चों को ज़्यादा नॉलेज होता है। भूमिका निर्वाह विधि, इस विधि के द्वारा छात्रों को विभिन्न भूमिकाओं का निर्वाह के अवसर दिए जाते हैं। एक आदर्श भूमिका निर्वाह करने से भी छात्रों में मूल्यों का विकास होता है। यहाँ भूमिका निर्वाह का मतलब यह है कि किसी, जैसे किसी बच्चे को क्लास का मॉनिटर बना दिया, या किसी एक बच्चे को स्कूल का इंचार्ज बना दिया, किसी एक बच्चे को मतलब कुछ ना कुछ उनको रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दे तो वो अपना रोल अच्छे से प्ले करे। क्रिया केंद्रित प्रशिक्षण, इस विधि से भी छात्रों में मूल्यों का विकास होता है। जैसे एनसीसी के शिविरों में अभ्यर्थी को जो कार्य सौंपे जाते हैं, उन उन कार्यों का वह बड़ी निष्ठा लगन के साथ करते हैं। इसमें नेतृत्व संबंधी मूल्य भी, मूल्यों का विकास होता है। अध्यापक की भूमिका, मूल्यों के विकास में अनुकरण विधि एवं भूमिका निर्वाह विधि अधिक प्रभावशाली है, क्योंकि मूल्य आचरण का विषय अधिक है तथा ज्ञान का कम। मूल्यों के विकास में भाव प्रधानता अधिक होती है, अर्थात मूल्यों का संबंध भावनाओं तथा संवेदनाओं से अधिक होता है। मूल्यों के विकास के लिए शिक्षा में अध्यापक की अहम भूमिका होती है। एक शिक्षक का ये परम कर्तव्य है कि वह अपने उच्च आदर्शों का आचरण करे। इसी संबंध में कुछ विद्वानों ने अपने विचार व्यक्त किए हैं। मनु ने शिक्षक को ब्रह्म की छाया बताया है। भारतीय प्रार्थना में शिक्षक को ब्रह्म, सृजनकर्ता विष्णु तथा महेश्वर कहा गया है तथा शिक्षक को संसार में सर्वपूज्य माना गया है। हुमायूं कबीर ने कहा है कि शिक्षक एक राष्ट्र का निर्माता होता है। उपयुक्त परिभाषाओं से स्पष्ट होता है कि मूल्यों के विकास में राष्ट्र के निर्माण में शिक्षक की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। बदलते हुए परिवेश परिवेश में शिक्षक की अनेक भूमिकाओं का उल्लेख किया जाता है, लेकिन मूल्यों के विकास में शिक्षक को समाज के लिए आदर्श माना जाता है। इस प्रकार मूल्य शिक्षा की कोई निर्धारित पाठ्यचर्या नहीं है, वह तो अध्यापक की योग्यता एवं कुशलता पर निर्भर होता है। एक सुयोग्य शिक्षक ये जानता है कि छात्रों का चरित्र उत्तम बनाने के लिए उसे क्या करना चाहिए। इसलिए शिक्षक को विद्यालय में नैतिक मूल्यों मूल्यों के संरक्षक के रूप में रहना चाहिए, तभी वे अपने व्यक्तिगत आचरण से छात्रों को प्रभावित करेगा तथा छात्रों में शिक्षा का, शिक्षा के समस्त क्षेत्रों में से संबंधित मूल्यों को विकास, विकसित करने में भी सफल होगा। छात्र की भूमिका, मूल्य के विकास में छात्र की भी भूमिका अहम होती है। मूल्यों के विकास के लिए शिक्षा सभी पक्षों पर एक ही लक्ष्य लक्ष्य है। छात्रों में मूल्यों का विकास करना। विद्यालय तथा कक्षा का वातावरण इस प्रकार बनाया जाए कि छात्र में सकारात्मक चिंतन का विकास हो। छात्रों का, को मूल्यों के विकास करने में निम्नलिखित बातों का अनुसरण करना चाहिए। छात्रों को अपने शिक्षक पर पूर्ण विश्वास रखना चाहिए। छात्रों को शिक्षकों की आज्ञाओं एवं आदर्शों का पालन करना, पालन पूर्ण आस्था के साथ करना चाहिए। छात्रों को शिक्षक के अच्छे गुणों के अनुसरण का प्रयास करते रहना चाहिए। शिक्षक के कथनों को तथा स्पष्टीकरण को बड़े ध्यान से समझने का प्रयास करना चाहिए। यदि समझ ना आए तो स्पष्टीकरण पुनः आग्रह करना चाहिए। छात्र विभिन्न विषयों के अध्ययन से उसे जो बातें अच्छी लगे, उन्हें अपने आचरण का मूल्य बनाने का प्रयास करना चाहिए। छात्रों एवं शिक्षक में पारस्परिक अंतःक्रिया का से मूल्य सृजन हो। छात्रों को विद्यालय की सहगामी क्रियाओं में सक्रिय रूप से भाग लेना चाहिए, इससे उसके आदर्शों मूल्यों में वृद्धि होगी। विद्यालय विद्यालय में अधिकांश क्रियाकलाप प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से मूल्यों की शिक्षा देने का कार्य करते हैं। जे एस रॉस महोदय के विचार की शिक्षा वे संस्थाएँ हैं जिनको सभ्य मनुष्य के द्वारा बस इस उद्देश्य से स्थापित किया जा, जाता है कि समाज में सुव्यवस्थित एवं योग्य सदस्यता के लिए बालकों की तैयारी में सहायता मिले। जॉन डूबी ने भी इस बात की पुष्टि की है कि विद्यालय एक ऐसा विशिष्ट वातावरण है जहाँ जीवन के कुछ गुणों एवं कुछ विशेष प्रकार की क्रियाओं एवं व्यवस्थाओं की शिक्षा इसलिए दी जाती है कि बालक का वांछित दिशा में विकास हो। अतः विद्यालय बालक के किशोर जीवन का संशोधित एवं संतुलित संतुलित विकास है। साथ ही साथ अपने विभिन्न सहायक विधियों द्वारा छात्र एवं छात्राओं में महत्वपूर्ण मूल्यों का विकास करता है। राष्ट्रीय मूल्यों को की समझ और पहचान स्थायी बनाने के लिए राष्ट्रीय पर्व, स्वतंत्रता दिवस, गणतंत्रता दिवस, राष्ट्रीय गान आदि का निरंतर आयोजन किया जाता है। इन क्रियाकलापों में भाग लेने छात्रों को मूल्यों का <clears throat> मूल्यों का व्यवहार में लाने के लिए अवसर एवं परिस्थितियाँ मिलती हैं, जिससे विद्यार्थियों से निष्ठा स्वतः प्रभावी तरीके से विकसित होती है। इन क्रियाकलापों को लोकतांत्रिक रूप से आयोजित किया जाता है और किया जाना भी चाहिए और छात्रों की सहभागिता एवं अभिप्रेरणा आदि का ध्यान में रखते हुए अधिकांश उत्तरदायित्व छात्रों को सौंपना चाहिए। क्यों सौंपना चाहिए? ताकि वो अपनी ज़िम्मेदारी को समझें। मूल्य मीमांसा की समीक्षा, मूल्य मीमांसा एवं शिक्षा के स्वरूप से, स्वरूप के विवेचन से स्पष्ट होता है कि मूल्य मीमांसा शिक्षा की प्रक्रिया को निर्देशित करती है एवं उसकी व्यवहारिकता को दिशा प्रदान करती है। हमारे मूल्य ही ज्ञान के चयन के लिए आधार करते हैं, आधार प्रदान करते हैं। मूल्य मीमांसा में ज्ञान एवं भाव के साथ आचरण पक्ष प्रदान होता है। शिक्षा को दर्शन का व्यवहारिक पक्ष माना जाता है। इस प्रकार शिक्षा एवं मूल्यों का निकट का संबंध है। इनके संयोग से शिक्षा का स्वरूप सार्थक होता है। शिक्षा की प्रक्रिया द्वारा बालकों में सांस्कृतिक मूल्यों एवं मूल्यों का विकास किया जाता है। साथ ही साथ उनकी प्रतिभाओं को भी विकसित करने का प्रयास किया जाता है। तो ये हमारा फर्स्ट चैप्टर आज कंप्लीट हो गया है और इसके बाद हम सेकंड चैप्टर देखेंगे, भारतीय दर्शन एवं शिक्षा। तब तक के लिए आप इसको देखिए और अगर बोलते बोलते मैं थक गई और कुछ वर्ड्स इधर उधर हो गए then I am so sorry. Take care, bye bye.